Hey guys, welcome to my channel, मेरा नाम है विशाली और आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप कैसे अपनी इंस्टाग्राइम की फीड पे जो हाइलाइट्स अपने एड करी है उसके उपर कवर पिक सेट कर सकते हो मैं आपको एक और चीज बोलना चाहती हूँ कि अगर आपको हाइलाइट्स अड करना नहीं आता तो मैंने आल्रेडी इसके उपर एक वीडियो बना के डाली हुई है आप लोग यहां पर यह आई बटन में होगी आप लोग वो जा कर ज़रूर देख सकते हैं अगर आपको नहीं बताएगे हाइलाइट्स कैसे आड करते है इसके अलावे मैं आपको एक और चीज बता दू कि इंस्टाग्राइम पे अगर आपको अपनी फीड बहुत अच्छ होते हैं उन लोगों की जो हाइलाइट्स होती है उस पर एक प्रॉपर कवर लगा होता है तो वह कवर अगर आप अपने फीड पर इंस्टाग्राइम की डालते हो तो वह आपको काफी जादा अट्रैक्टिव लुक देता है और वह आपकी फीड को बहुत जादा प्रफेश को दो तरीके बताएं हैं जिससे आप अपने इंस्टाग्राइम के जो हाइलाइट्स है उसकी कवर बना सकते हो है तो यार बिना किसी बातों को बढ़ा है वह लेट स्टार्ट विड दो वीडियो अब इसके में आपको दो मेंधड बताऊंगी और उसके लिए लेकिन दोनो अब्स अबोमेधड ऐट एक ही चीज से होना हैं तो सबसे पहले आपको जाना है अपने प्लेस टोर पर और वहां से आपको डाउनロब करना जैसे कि आप लोग अगर Canva डाउनलोड कर लेंगे तो आपके पास में ये मैंने पहले से ही डाउनलोड करके Canva रखा हुआ था तो मैंने इसको जैसे ही ओपन किया तो ऐसा इंटरफेस मुझे दिख रहा है और ये इंटरफेस तब ही आया है जब मैंने साइनिन कर लिया है उस आपको करना अच्छा लगता है तो ये वाला option आपके लिए best है क्योंकि इसमें आप सबसे जादा modifications कर सकते हो अपने according और दूसरा वाला ऐसा है कि जो pre ready templates होती है हमें उसमें से लेना है तो मैं आपको पहला वाला method बता देती हूंकि आपको कैसे करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है ये plus वाले icon पे black color का इस पर मैं click करूंगी जैसे ही मैंने इस पर click किया अब यहां पर आपको choose करने के लिए size काएगा सिंस मुझे instagram का post अगर करना है या फिर story post करना तो यहां पर मुझे select करना है instagram story का post तो यह आपको select कर लेना है जैसे ही मैंने इस पर select किया अब यहां पर आ रहा है tap something to start editing तो यहां पर मैं tap करूंगी और यहां पर मुझे सबसे पहले इसका color change करना है आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हो तो यहां पर मैं लोगी यह color और image में color में जाकर मुझे लेना है इसमें मुझे bright थोड़ा सा बताना है इसलिए मैं यहां पर ले रही हूँ यह yellow color जैसे ही मैंने यह set कर लिया है अब मुझे जाना है यहां पर down side में वापस से plus वाले icon पर यह मैं गई यहां पर और इधर पर मुझे जाना है illustration पर आपको जैसे यह वाला option दिख रहा होगा illustration पर मैंने click किया अब यहां पर मैं जाओंगी first वाले option पर जो की है shape अब मैंने यहां पर shape select कर लिया है अब shape select करने के बाद में आप कोई भी shape यहां पर select कर सकते तो मैं यहां पर heart वाला shape select करूंगी इस पर मैं color देना चाहती हूँ तो इसका color मुझे change करना है अब इसका color मुझे यह नहीं रखना है मुझे black color का इसे बनाना है ताकि बहुत attractive लगे तो यह मैंने इसे black color दे दिया है अब इसके बाद में once you are done with this आप वापस से जाईए उसी पर tap करके फिर आपको जाना है इस plus के icon पे अब यहां पे plus के icon पे जाना है फिर से illustration पे मैंने यहां पे क्लिक कर लिया अब आपको यहां पर search करना है जो भी आपको लगाना है जैसे कि अगर आपको यहां पर direct text डालना है तो आप वो करके डाल सकते हो यहां आपको icon डालना है जैसे कि आप लोगों ने बहुत सारे logo के में देखा होगा वो ल जो crowns आप देख रहे हैं, ये crowns जो हैं, ये सब paid वाले version है, तो आप ये वाले free वाले version यूज़ कर सकते हो, वैसे तो मैं आपको ये suggest करूँगी कि Faltu का pay क्यों करना जब आप free में use कर सकते हो, कोई भी application के जितने भी features हैं तो, तो मैं आपर ये वाल option को add करूँगी, इसको म अब ये पूरा ready है, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे से save करना है, तो मैं यहां पर जाकर इसे save कर दूँगी, ठीक है, अब after saving that, मैं जाओंगी वापस इस पर continue editing पे, अब हमें दूसरा वाला option करना है, अब मैं यहां पर इसके main वाले page पे जाओंगी, वापस से application कोल के इसका main interface है आपको ऐसा दिख रहा होगा, अब यहां पर मुझे search करना है templates, यह templates ऐसे होते हैं कि वो pre पूरे बने हुए होते हैं, उसे सिर्फ आपको use करना है, अपने instagram के लिए 5-6 का set होता है, वो set आप पूरे अपनी stories में लगा के use कर सकते हो, सिर्फ आपको थोड़ी सी उ करना है, यह instagram story highlight cover पे, जैसे ही मैंने इसे select किया, आप लोगों को दिख रहा होगा, काफी सारे इसमें interface है, बहुत सारे यह सारे फ्री है, आप कोई भी इसमें use करके अपने पास में use कर सकते हो, तो मैं यह बाला लूँगी, यह neon color का का काफी जादा cool दिख रहा है, तो इस पहले से ही काफी सारे options दिये हुए, इस पर edit भी कर सकते हो, तो edit करने के लिए आपको कुछ नी करना है, यहाँ पर आपको सिर्फ इसकी change कर देना, वैसे तो यह pre बने हुए है, तो आप इसे use कर सकते हो, और मैं दूसरा वाला method आपको बताऊंगी, कि अगर आपको ऐसे वा यहाँ पर है, यहाँ पर आप इसमें text डाल सकते हो, जैसे कि मुझे अगर इसको work का बनाना है, तो यहाँ पर यह जो है, इस पर मैं type कर दूंगी work, और इसकी यह खासियत है कि यह same ही kind of font में होते है, यह same ही kind का इनका appearance होता है, तो सारी जितनी भी highlights होती है, वो सब same दिखत होंगी, अपने Instagram पर मैंने बहुत सारे highlights बना के डाले हुए, अब यहाँ पर मुझे शूट में कुछ और highlight डालने है, तो मैं इस पर click करूंगी, और यहाँ पर जो 3 dot, यहाँ पर more वाला option है, मैं इस पर click करूंगी, यहाँ पर आपके पास में option आएगा, edit highlight, जैसे ही आप य edit cover वाला option आएगा, अगर आपको इसकी title भी बदलना है, तो आप यहाँ पर edit cover वाला option करूंगी, और यह option है, first वाला आपको इस पर click करना है, अब जितने भी हमने यहाँ पर बनाये हुए थे, जैसे कि मैंने यह वाला अपना बनाया था, तो आप इसमें छोटा या बड़ा जैसे भी आपको करना है, आप यूज कर सकते हो, क्योंकि यह circle है, तो आपको इसके accordance में करना है, अब आप इस पर next करेंगे, done, done, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि यह जो shoots वाला जो option है, यहाँ पर yellow color का background दिख रहा है, फिर एक heart दिख रहा है, और फिर एक YouTube वाला option दिख रहा है, जैसे यहाँ पर मैंने YouTube का option दिया हुआ है, वही पर यहाँ पर मैं TikTok का भी cover सेव कर सकती हूँ, तो वो same बिलकुल लगेगा, तो guys, I hope आप लोगों को काफी अच्छी लगी होगी वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज जाब एक लाइक कर देना, मेर इंस्टाग्राम से related tips और tricks के लिए, तब तक आप सब अपना खयाल रखें, stay safe और bye bye